Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में, जो लगभग 20.79 के आसपास काम कर रहा है और कल के मुकाबले 0.86% का फॉल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। Nifty 15,810 के आसपास में, Bank Nifty 33,800 के आसपास में क्लोज हो रहा है। भले पॉइंट वाइज आपको 24 पॉइंट और 125 पॉइंट का फॉल देखने को मिल रहा है, लेकिन दिन के दौरान बढ़िया लेवल से इन्होंने गिरावट दिखाई है, प्रॉफिट बुकिंग दिखाई हुई है। Nifty फ्यूचर 15,076 और Bank Nifty फ्यूचर 33,770 के आसपास, दोनों ही डिस्काउंट में काम कर रहे हैं। और जिस तरह से पिछले दो दिन के अंदर में बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट कर रहे थे, आज उसी तरीके से प्रॉफिट बुकिंग में भी बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करते हुए नजर आए हुए हैं। सो फॉल ज़्यादा हुआ है फ्यूचर्स के अंदर में। हमने ट्रेड कौन सा इनिशिएट किया हुआ था? दो ट्रेड है इनफैक्ट। एक ट्रेड जहां पे हमने प्रॉफिट बुकिंग की, सेकंड ट्रेड में भी प्रॉफिट बुकिंग हुई, लेकिन Bank Nifty जो हमने कैरी फॉरवर्ड किया हुआ था। सो, एक ट्रेड मॉर्निंग में थोड़ा सा लग रहा था कि मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है, तो Nifty के अंदर में हमने एक ट्रेड इनिशिएट किया हुआ था। ट्रेड कौन सा था? Trade was, let me show you that trade first. So sixteen sixteen hundred and fifty का कॉल ऑप्शन हमने लिया हुआ था। बेसिकली एक लॉट लिया था, 53.55 के आसपास में लिया हुआ था हमने कॉल ऑप्शन, एंड ये लगभग 73 के आसपास में स्क्वायर ऑफ किया गया। सो यहाँ पे हमने 73 के आसपास में इसमें प्रॉफिट बुकिंग की। एट द सेम टाइम एक ट्रेड जो हमने कैरी फॉरवर्ड कर रखा हुआ था 12,742 रुपीज़ का, उसमें हमने प्रॉफिट बुक किया। इन्वेस्टमेंट वाज अराउंड 23,484, 482 के आसपास, तो लगभग लगभग यहाँ पे आपको 52-53% के आसपास का प्रॉफिट होता हुआ नजर आया हुआ है। सो, ये अब हमारे पास में एक ट्रेड ओपन है जो कि Nifty के अंदर में लॉन्ग बना के हमने मंथली व्यू में रखा हुआ है। ओवरऑल व्यू अभी भी पॉजिटिव है। Nifty 16,000 पे जाके रिटर्न हो चुका है, लेकिन अभी भी 16,500 का इस महीने का टारगेट इंटैक्ट है। सो, भले ही आज थोड़ी बहुत मुनाफा वसूली देखने को मिली है, लेकिन थोड़े पॉजिटिव साइन आते हुए भी दिख रहे हैं। जो सबसे बड़ा निगेटिव साइन आया आज के मार्केट में वो है इंडियन रुपी का फॉल। लाइफ टाइम लो पे nine seventy nine point two zero के आसपास काम करता हुआ दिखा। डेफिनेटली जब तक ये बढ़ेगा बैंकिंग के अंदर में प्रॉब्लम्स आती रहेंगी, और अगर बैंकिंग के अंदर में प्रॉब्लम आई, मतलब प्रेशर बना, तो डेफिनेटली आपको इंडेक्स गिरता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन एक सरप्राइज मूव, दो सरप्राइज मूव इनफैक्ट मैं बोलूँगा। कल हमने जब ऑयल प्राइसेस देखे थे तो ऑयल प्राइसेस लगभग 113 डॉलर के आसपास थे। आज 9% के फॉल के साथ में वे 103 पे काम कर रहे हैं। एंड ये वीडियो जब मैं रिकॉर्डिंग एंड में होगा एक बार फिर देखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये 12 मिनट डिले, 12 और 16 मिनट के डिले के साथ चल रहा है। और जहाँ तक न्यूज़ आ रही है, ब्रेंट क्रूड शायद 100 डॉलर के नीचे जा चुका है फिलहाल। टच तो किया है एक बार, ये न्यूज़ आ रही है फिलहाल। तो ये इंडियन मार्केट के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
इंडियन हंड्रेड डॉलर के नीचे जाना ऑयल का एक पॉजिटिव सेंटीमेंट लेके आएगा, एटलीस्ट थोड़ा पॉजिटिव तो आएगा ही, हमारे लिए इतना निगेटिव नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने कल ही देखा होगा जो इंपोर्ट बिल आया हुआ है, डेफिनेटली वहाँ पे आपका थोड़ा सा you know loss होता हुआ ज़्यादा दिख रहा है। सो डेफिनेटली ये एक बड़ा काम करते हुए दिखेगा ब्रेंट क्रूड, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा ऑयल इंपोर्ट करते हैं, सबसे ज़्यादा इनफैक्ट ऑयल ही इंपोर्ट करते हैं। जो दूसरा पॉजिटिव चीज़ देखने को मिला आज दिन के दौरान में, एफ आई आई की तरफ से बाइंग फिगर 1295 करोड़ की बाइंग और डी आई आई 257 करोड़ की बिकवाली करता हुआ दिख रहा है। पहले 5000 7000 करोड़ की बिकवाली, उससे कम होकर 3000 पे आए, फिर 1200 के आसपास की बिकवाली करते हुए नजर आए। एंड now अब जो फिगर हमें देखने को मिल रहा है ये बाइंग का आया, बहुत दिनों बाद में बाइंग फिगर देखने को मिल रहा है 1295 के आसपास में। चांसेस क्या है? जुलाई महीना टारगेट इंटैक्ट है 16,500, चांसेस ज़्यादा है इसके, आ सकता है क्योंकि जुलाई महीना नॉर्मली अगर आप देखेंगे तो 8-10 साल के अंदर में जुलाई महीने के अंदर में आपको वोलाटाइल सेशन देखने को मिला है। वोलाटाइल सेशन मतलब हायर और लोअर लोअर दोनों लेवल देखने को मिले हुए हैं। लोअर लोअर लेवल्स ऑलरेडी हमने देख लिए हैं कुछ दिन पहले, सो अब हायर लेवल्स देखने के चांसेस ज़्यादा बनते हैं। This is what I feel about it. Let's talk about the Nifty. Nifty higher high higher low pattern बनाता हुआ नजर आ रहा है, ऊपर से थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, लेकिन अगर कल, क्योंकि एस जी एक्स Nifty फिलहाल थोड़ा सा नीचे काम कर रहा है, सो अगर उस हिसाब से हम ओपनिंग देते हैं लोअर लेवल के आसपास में तो 15,750, 15,700 will act as an immediate support. In fact Nasdaq was 200 point down, अभी 38 पॉइंट डाउन है। S G X Nifty almost मतलब 80 पॉइंट्स के आसपास ही था, तो अभी 40 पॉइंट के आसपास डाउन है। वोलाटाइल सेशन एक्सपेक्ट करिए आज यूएस मार्केट में, क्योंकि एक दिन की छुट्टी के बाद ओपन हुआ है, तो वो दो दिन का एडजस्टमेंट वहाँ पे चलता होगा। और एस जी एक्स Nifty का 42 पॉइंट्स, 43 पॉइंट्स का डाउन में बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। 15,700, 15,750 री एंट्री करने के लिए मार्केट में सही लेवल होगा। सो क्या करें, कल का इंतजार करेंगे और 15,700, 750 के आसपास में बाय करेंगे। डेफिनेटली रात में तो ट्रेड इनिशिएट कर नहीं सकते, तो कल का इंतजार ही करना पड़ेगा। 15,700 से 15,750 के आसपास में मिलता है तो 15,700 का कॉल ऑप्शन लेना चाहिए। स्टॉप लॉस 15,625 का लगाना चाहिए। ऊपर की तरफ में 15,800, 850, 900, 950 इन सब टारगेट के लिए काम कर सकते हैं। एंड अगर मार्केट थोड़ा सा संभला और हम 16,000 इस दो दिन के अंदर ही अगर 16,000 फिर से आ जाते हैं तो उसमें बहुत बड़ा सरप्राइज होने की ज़रूरत नहीं है। बट दिस टाइम अगर वो 16,000 के ऊपर जाता है, आज हम 16,030 तक गए थे इनफैक्ट, सो अगर दिस टाइम 16,000 के ऊपर जाता है तो सस्टेन करने के पूरे चांसेस बनेंगे। क्यों? क्योंकि ऑयल थोड़ा सा सपोर्ट कर रहा है, एफ आई आई सपोर्ट करता हुआ दिख रहा है। शॉर्ट करना है क्या? नहीं, शॉर्ट नहीं करिए फिलहाल। ऊपर के लेवल आपको दिखेंगे, थोड़ा सा लालच भी आएगा, लेकिन शॉर्ट नहीं करना। अगर शॉर्ट करेंगे तो फंसते हुए नजर आ सकते हैं। सो Nifty के अंदर में इन लेवल्स पे नजर रखिए।
आज के ट्रेड के हिसाब से जो Option Chain बना हुआ है डेफिनेटली वो बियर्स को सपोर्ट करता हुआ दिखेगा। आपको one lakh twenty nine thousand seven fifty nine, one lakh seventy six thousand का लॉट का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा होगा। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट शिफ्ट होकर सिक्सटीन थाउजेंड पे आ गया है। आज राइटिंग भी हुई है बहुत बढ़िया, कहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड पे और सिक्स, फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे, और होगी भी क्योंकि उस लेवल से हम रिटर्न हुए थे। सो डेफिनेटली एक बार कॉन्फिडेंस तो बढ़ेगा पुट राइटर्स का। अब कहीं डाउ फ्यूचर्स पॉजिटिव क्लोज कर जाता है और रिकवरी देखने को मिली, इंडियन, सॉरी ऑयल प्राइसेस ऐसे ही कुछ देखने को मिला, अभी 103 के आसपास में है, इन्हीं लेवल्स के आसपास में कल देखने को अगर मिलते हैं। सो, और अगर रुपीस थोड़ा सा रिकवर करता है तो ये तो फंसेंगे बुरी तरीके से, चांसेस है उसके। दूसरी चीज़, अगर पुट साइड में आप नज़र डालें तो पुट साइड में अनवाइंडिंग हुई है, बहुत ज़्यादा हुई है क्या? नहीं, बहुत ज़्यादा अनवाइंडिंग नहीं हुई है। यहाँ पे भी राइटिंग देखने को मिल रही है। 15,800 पे लगभग 87,000 लॉट का ओपन इंटरेस्ट है और 15,800 के कॉल ऑप्शन पे 97,000 लॉट का ओपन इंटरेस्ट, जिसमें से आज ही 23,000 की एडिशन देखने को मिल रही है। अनवाइंडिंग कहाँ हुई है? इंटरनल, अंदर साइड में अनवाइंडिंग हुई है, इन द मनी में हुई है, क्योंकि हम 16,000 तक जाते हुए नजर आए थे। सो, कहीं 15,900 यानी यहाँ से 100 पॉइंट ऊपर अगर कल Nifty क्लॉक करता है तो आपको थोड़ी बहुत अनवाइंडिंग कल के ही दिन में देखने को मिलेगी, और कहीं क्लोजिंग 15,900 के ऊपर की मिल जाती है तो आपको बढ़िया शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी जो आपको 16,100 तक ले जा सकती है इसी वीक में। बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं, आ, देखेंगे कल मार्केट के हिसाब से काम करता है। फिलहाल 15,700 पे लेवल देख लीजिए 90,000, 50,600 पे 90,000 के आसपास में लगभग लगभग आपको अच्छी खासी ओपन इंटरेस्ट बिल्टअप देखने को मिल रहा है, जो नीचे के लेवल्स पे सपोर्ट की बात कर रहे हैं। Bank Nifty की बात करें, Bank Nifty में भी higher high higher low pattern बनता हुआ नजर आया। कल हमने डिस्कस किया था कि नेक्स्ट टारगेट जो बनेगा वो 34,200 का बनेगा, and that's the only reason हमने ये जो प्रॉफिट बुक किया वहाँ से निकल गए। आ, अच्छा हुआ निकल गए, नहीं तो लॉस में तो नहीं होता वो पोजीशन, लेकिन प्रॉफिट कम हो गया होता था। एक सस्टेन करना चाहिए, 34,200 के ऊपर सस्टेन तो करना चाहिए एक बार, नहीं करेगा तो ये प्रॉब्लम आनी है। अब नीचे की तरफ सपोर्ट 33,600, 33,700 के बीच में है, एक बार लेने का मौका बनता है और यहाँ पे इन लेवल्स पे खरीदना भी चाहिए। इन केस अगर आपको 33,600 से 33,700 के बीच में मिलता है, बाय करिए। और स्टॉप लॉस क्या लगाएंगे? स्टॉप लॉस लगाएंगे 33,100 का। स्टॉप लॉस 500-600 पॉइंट दूर है। क्या करिए, 2 से 3 लॉट लेना है तो 33,600 पे एक लॉट लेना है, 33,300 पे दूसरा लॉट लेना है और 33,100 से लेके 50 का एक आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। टारगेट क्या बनेगा? 34,200, डायरेक्टली 34,200 के टारगेट के लिए काम करेंगे, यानी 600-700 पॉइंट का स्टॉप लॉस तो 600 एंड 700 पॉइंट का आपको टारगेट भी मिल रहा है। वन इस टू वन का रेशियो यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है। शॉर्ट कोई पोजीशन नहीं, फिलहाल कोई पोजीशन शॉर्ट करने के लिए नहीं है यहाँ पे भी। सो Bank Nifty में भी थोड़ा सा बुलिश भी रखेंगे, Nifty में भी बुलिश भी रखेंगे। एंड Option Chain पे नजर डालिए तो Option Chain के अंदर में आपको कॉल राइटिंग होती हुई नजर आ रही है।
पोजीशंस ऐड हुई हैं, लगभग 32,000 आप देख सकते हैं। 32,000 के आसपास में यहाँ पे 854 लॉट का ओपन इंटरेस्ट 34,300 पे आया हुआ है। ऑड नंबर्स हैं बट डेफिनेटली यहाँ पे आपको बड़े नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। ओपन इंटरेस्ट 84,549 बड़ा है 34,000 पे। आज हम उसके ऊपर काम तो कर रहे थे पर सस्टेन नहीं कर पाए हैं। पुट साइड में नजर डालेंगे तो पुट साइड में आपको 43,000 लॉट का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलेगा 34,000 पे एंड thirty five, thirty three thousand five hundred के आसपास में 71,000 लॉट का ओपन इंटरेस्ट, लगभग उतना ही 33,000 का लॉट के ऊपर आपको 72,000 लॉट का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि 34,000 के ऊपर सस्टेन करना। कल ओपनिंग 33,500 के आसपास होती है तो एक बार बाइंग इनिशिएट करेंगे, लेकिन कल की क्लोजिंग अगर 33,800 के ऊपर की मिल जाए बहुत बढ़िया, फिर आप फिर से एक बार 34,200 जाने की तैयारी करेंगे फ्राइडे तक के लिए, या उससे जल्दी हो सकता है, नो डाउट इन that, लेकिन इस वीक में एक बार चांस बनेगा 34,200 के फिर से एंट्री करने के लिए। सो ये पर्टिकुलर ट्रेड पे एक बार कॉन्सेंट्रेट किया जा सकता है। This all about Nifty and bank Nifty. एक बार चेक कर लेते हैं ऑयल प्राइसेस, नहीं 103.10 के आसपास में ही है फिलहाल। सो होप आपने वीडियो को, अगर आपको वीडियो पसंद आया रहेगा तो आपने वीडियो को लाइक किया रहेगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा और आप प्लेटिनम मेंबरशिप का भी बेनिफिट ले रहे होंगे। होप आने वाला वीक, आने वाला एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.